फाइनली दोस्तों चार घंटा संघर्ष के बाद बाबा का दर्शन हो गया है। उसके बाद अभी बाहर निकले हैं। मेरा जो हालत जो है बहुत ही ख़राब हो चुका है। हर हर महादेव, जय शिव, जय भोले बाबा। तो दोस्तों ये वीडियो है हमारा सोमवार का। मैं पूजा करने गया था सोमवार को, यानी कल। तो क्या स्थिति था सोमवार का वो हम आपको पूरा दिखाएंगे। और जिनकी दिली इच्छा रहती है कि मैं सोमवारी को पूजा करूं तो प्लीज़ इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, उसके बाद डिसाइड कीजिएगा कि हमको सोमवारी को पूजा करना है, ठीक है। तो अभी जितने भी भोले बाबा के भक्त हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक कर लें और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब। हाँ तो दोस्तों अब मैं स्टार्ट कर दिया हूँ और पूरा लगभग दस बारह बारह मिनट का वीडियो रहेगा। अब पूरा अंत तक देखिएगा, आपको काफ़ी ही आनंद आने वाला है। तो अभी हम पहुंच चुके हैं क्यू कॉम्प्लेक्स, जहां से लाइन लगता है, क्योंकि मंदिर के अंदर से हम पूजा नहीं कर सकते हैं। आज सोमवार ही है, काफ़ी भीड़ है। तो मैं यहाँ पे आया क्यू कॉम्प्लेक्स, यहाँ पे आपको फूल बेलपात जल वगैरह हर चीज़ मिल जाएगा। तो मैं यहाँ पे पहुँचा और यहाँ से ही लाइन लगना स्टार्ट होता है। तो चलिए देखते हैं कितना भीड़ है और कितना देर तक हमको लाइन में लगना पड़ेगा, वो सारी चीज़ देखते हैं। तो अभी जैसे कि हम लोग यहाँ पे ये सीढ़ियों से जा रहे हैं तो यहाँ पे ज़्यादा भीड़ नहीं दिख रहा है, एकदम काफ़ी खाली है और आराम से जा रहे हैं। और शायद आगे हो सकता है मुझे भीड़ मिलेगा। तो मैं कुछ दूर आ गया और थोड़ा थोड़ा मैं स्किप भी कर दे रहा हूँ वीडियो को, क्योंकि पूरा करेंगे तो पूरा लेंदी वीडियो हो जाएगा। मैं नारियल ले लिया क्योंकि मुझे नारियल चढ़ाना था, तो इसलिए मैं नारियल लेके जा रहा हूँ। और यहाँ आगे मेरा दो तीन है और पीछे भी कुछ भाई हैं, दो चार, ज़्यादा नहीं है। और अभी पूरा खाली दिख रहा है तो मैं काफ़ी खुश हो गया कि पूरा खाली दिख रहा है। तो आगे चलते देखते हैं कितना भीड़ है। तो मेरे पीछे देखें दो भाई हैं जो मेरे साथ नहीं है, ये भी कहीं बाहर से आए हुए हैं पूजा करने के लिए। तो चलिए चलते हैं। अभी तो पूरा खाली है, मुझे लग रहा है बहुत जल्दी पूजा कर लेंगे, ऐसा मैं फील कर रहा हूँ। लेकिन आगे जाने के बाद ही पता चलता है कि कितना भीड़ है। और आप भी देखिए, शायद सावन के बाद आपको ये वीडियो देखने को मिल रहा है कि मैं पूरा कोशिश किया हूँ कि पूरा कवर करके दिखाऊँ, ताकि आ, आप लोगों को भी पता चला कि ये कैसा जगह अभी है। क्योंकि सावन में तो आप लोगों ने काफ़ी इन मतलब कि इन पे भीड़ वगैरह देखे होंगे और अभी की स्थिति, इसलिए मैंने सोचा कि दिखाना दिखाना चाहिए। बहुत कोई नहीं देखे होंगे तो यादें ताज़े हो गए हो गए होंगे, जो कि सावन में आए थे तो कितना भीड़ था और अभी कितना खाली है। तो अब थोड़ा सा कंट्रोल होइए, आपको वो ही भीड़ दिखने वाला जैसा कि आप सावन में देखे थे, लेकिन थोड़ी सी इंतज़ार कीजिए। तो मैं भी इंतज़ार कर रहा हूँ, मैं भी चल रहा हूँ।
अभी तो खाली था तो मैं भी काफ़ी खुश हूँ कि बहुत जल्दी पूजा कर लेंगे। और चलिए पीछे देखिए मेरा पूरा खाली है, है ना, ऐसा लग रहा है ना कि बहुत जल्दी पूजा कर लेंगे, बहुत कोई खुश भी होंगे। मैं तो काफ़ी खुश था कि बहुत जल्दी पूजा। अब वो जो स्ट्रगल स्टार्ट होगा ना इस टर्निंग पॉइंट के बाद, आप वेट कीजिए। मैं काफ़ी परेशान हो गया। और सबसे पहली बात तो कि मुझे जो है ना सकरा जगह, मतलब छोटी जगह से काफ़ी मतलब कि घुटन महसूस होता है। मैं यहाँ पे आया तो सोचा अब निकलना भी चाहें तो निकल नहीं सकते, क्योंकि उतना ही जितना हम पीछे जाएंगे उतना हम आगे जाके पूजा कर सकते हैं। बीच में फंस गए थे। अभी तो चलिए, अभी तो मुझे आनंद लग रहा है क्योंकि खाली मिल रहा है। और आगे जो भाई साहब भी हैं उसको भी लगता होगा आराम से पूजा पाठ कर लेंगे, ज़्यादा समय नहीं होगा। और अभी जो हम जा रहे हैं ना, लगभग साढ़े आठ बज रहा है, ठीक है। अब पूजा मेरा कब होता है <laughs> वो आपको देखने को मिलेगा। साढ़े आठ बज बजे हम लोग निकले हैं। अब यहाँ से देख सकते हैं भीड़ आगे पूरा भरा हुआ है, ठीक है, पूरा यहाँ पे क्लोज है। अब यहाँ पे हम इंतज़ार कर रहे थे तो सोचे चलिए आपको कुछ दिखा दें। तो ये देख सकते हैं, ये भीतरखंड इसको बोलते हैं और वीआईपी टिकट बोलते थे ना भैया जी कहाँ से मिलते हैं, यहीं पे वीआईपी टिकट। अब मैं थोड़ा सा आपको जूम करके दिखाता हूँ कि आगे जो है, सबसे पहले ये देख लीजिए, ये भीतरखंड है, थोड़ा सा बाबा मंदिर, और यहाँ पे पूरा भीड़ भाड़ इस तरह का रहता है। पहले सावन में यहाँ पे टिकट कटता था और अब जो टिकट आप बेसिकली आप टिकट यहाँ पे भी ले सकते हैं और अंदर वो भीतरखंड है वहाँ पे भी ले सकते हैं। तो मैं आपको जूम जूम करके थोड़ा दिखाता हूँ कि यहाँ पे क्या लिखा हुआ। यहाँ पे जो लिखा हुआ ना, बिना कार्ड के अंदर ना जाए, वो लिखा हुआ, ठीक है। तो जब तक आपको वीआईपी टिकट नहीं लेते तो उसके अंदर जाना नहीं पड़ेगा। और इतना जो भीड़ है ना, इतना भीड़ आपको आ, भीड़ का सामना करना पड़ेगा बेसिकली, क्योंकि काफ़ी भीड़ था तो बहुत ही सामना करना पड़ा मुझे। देख सकते हैं मैं बीच में हूँ, ना तो मैं पीछे जा सकता ना ही मैं आगे जा सकता हूँ, ठीक है। तो चलिए इंतज़ार कर रहे हैं, क्या करें, बाबा को दर्शन करना तो थोड़ा संघर्ष तो करना ही पड़ेगा। और बाबा यहाँ पे प्रतीक्षा मतलब बोल सकते हैं परीक्षा भी लेते हैं सभी का कि कितना देर तक पैसेंस रख सकता है। तो मेरे पीछे भी काफ़ी अंकल है पूरा, मतलब कि यहाँ पे एक चीज़ क्या होता है ना, जो पीछे से आए, जैसे हम लोग कत, कतार में चल रहे हैं, लाइन में चल रहे हैं, और बहुत कोई क्या आ रहा है लाइन में नहीं, एकदम बीच से निकल के आगे जा रहे हैं, तो बीच में तुकबंदी भी हो जा रहा है, झगड़ा वगैरह हो जा रहा है कि आप कैसे अंदर चले गए, आप कैसे पीछे से आ गए, तो ये सब भी देखने को मिला। तो लगभग अभी हम लोग यहाँ पे जो पहुँचे हैं लगभग दस बजने वाला है, ठीक है, दस पौने दस होने वाला है मतलब कि, और यहाँ पे यहाँ तक पहुँचे, मतलब कि अब जो है ना हम वहाँ पे पहुँच चुके हैं। कौन सा जगह है जो क्या कहते हैं, छत पे, ठीक है, छत पे अब चढ़ेंगे। अभी ये पूरब पूरब गेट के पास है, यहाँ पे देख सकते हैं पूरा भीड़ है। ये बीच वाला जो अंकल सब है ना, आके डिस्टर्ब पूरा कर दिए हैं। मतलब पब्लिक को थोड़ा सा मतलब कि श्रद्धालु को अंदर एक जो होता है ना कि इतना संघर्ष करके हम लोग लाइन से जा रहे हैं, अब बीच से आप घुस गए हैं, तो काफ़ी यहाँ पे झगड़ा लड़ाई चला। <laughs> वो मैं उतना ज़्यादा रिकॉर्ड नहीं किया हूँ। फिर मुझे तो क्या, मैं तो यहाँ का ही रहना हुआ, चाहे बारह बजे, एक बजे, दो बजे, तीन बजे, हमको तो पूजा करना है और आप लोगों को पूरा दिखाना है। इसलिए मैं थोड़ा सा पीछे पीछे से ही धीरे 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 करके मैं पूरा कवर कर रहा हूँ और इस भीड़ भीड़ का सामना भी कर रहा हूँ। तो देखिए अब यहाँ से मैं आगे जाऊँगा। अब जो आगे है छत पे पहुँचने वाले हैं, जो सबसे ऊपरी छत पे है वहाँ पे, मतलब कि सबसे पहले लेवल वन हम लोग स्टार्ट किए कि वो जो ब्रिज को लेवल वन मान लीजिए, जो कि एक डेढ़ घंटा वहाँ पे लग गया मुझे सफ़र करने में। एक घंटा तो कन हंड्रेड परसेंट लग गया है, क्योंकि साढ़े आठ बजे हम लोग वहाँ किए थे। आ, और बोलने जैसे मैंने पौने दस बजे यहाँ पे घुसा तो एक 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 पौन एक सवा घंटा लग गया। अब यह देख सकते हैं पीछे भी आ रहे हैं सब कोई, पूरा एकदम भीड़ भाड़ भरा पड़ा है और आज कम होने वाला नहीं है। मैं भी यहाँ पे इंतज़ार कर रहा हूँ। और आगे यहाँ पे जैसे मैं एंट्री किया, अब देख सकते हैं यहाँ पे भी बहुत घूमना पड़ता है, एकदम you type का अगर पूरा घूमना पड़ेगा। और पूरे ये जो छत पे है ना, मुझे डेढ़ घंटा लगा यहाँ पे, ठीक है, मतलब कि ऊपर से नीचे फ्लोर में आने के लिए। देखिए फर्स्ट फ्लोर में है, ग्राउंड फ्लोर में आने के लिए हमें कितना डेढ़ घंटा संघर्ष घूमना पड़ेगा, इस तरह यू यू आकार करके घूमना पड़ा पूरा। और थोड़ी सी एक चीज़ बताएं कि यहाँ पे एक दो जगह मैं चीट भी कर लिया हूँ, क्योंकि लाइन को <clears throat> बहुत सारे ऐसे क्रॉस कर जा रहा था, एक छोड़ के दूसरे में चल जा रहा था, किसी तरह का टाइमिंग मिला तो एक दो एक दो जगह मैं भी किया कि <clears throat> काफ़ी समय हो रहा था, सोचे कि लेट हो जाएगा और बाइक भी मैं बाहर लगाया था इसलिए। तो अभी हम पहुँच गए हैं, वहीं पे हैं अंदर में ही ऊपर छत पे, ठीक है। और यहाँ पे देख सकते हैं पूरा, अगर मैं अनम्यूट कर दूँ साउंड को तो काफ़ी गूंजेगा, इसलिए मैं म्यूट करके मैं आपको सारा चीज़ समझा रहा हूँ और दिखा रहा हूँ। ये पूरा जो है ना बोल बम का नारा से गूंज रहा है, जैसे कि बोलता है बोल बम बोल बम, क्या बोलोगे बोल बम, क्या लिखोगे बोल बम, ये पूरा नारा पूरा गूंज रहा था। हर हर महादेव पूरा एक मतलब कि एक जो होता है ना यहाँ पे आने के बाद पूरा मतलब मैं सब कुछ भूल गया था, इतना अच्छा लग रहा था कि यहाँ पे मैं सब कुछ भूल रहा था। लेकिन मुझे एक चीज़ जो था ना, मतलब कि बहुत अच्छा लग रहा था कि जब सब कोई नारा लगा रहे थे और घूम रहे थे और हम लोग भी घूम रहे थे you type का, तो अच्छा लग रहा था। और बहुत सारे जो दूर से आ रहे थे ना तो वो सोच रहे थे जल्दी जल्दी, और मेरा तो यहाँ ही घर था तो मैं थोड़ा सा उतना भी ज़्यादा बोर नहीं हो रहा था। तो फिर यहाँ पे मैं पूरा इस लेवल को पूरा किया, ठीक है। देखिए अभी भी भीड़ है, मैं यहाँ पे लगभग हमारा जो है ये भी देखिए ये पूरा भीड़ है, दस ग्यारह लगभग यहाँ पे बज गया होगा और पूरा काफ़ी भीड़ है, देख सकते हैं। अब ये देखिए मैं नीचे फ्लोर पे जा रहा हूँ, इस तरह इस सीढ़ी से हमको क्या करना है, नीचे फ्लोर तक जाना है। मैं आपको पूरा दिखा रहा हूँ किस तरह एकदम एक एक लाइन एक का एकदम धीरे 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 बढ़ जा रहा है। बहुत बहुत बार तो रुक जाता है, लगभग दस पंद्रह मिनट बीस मिनट इस तरह करके रुक जाता है, आ, रोक के रख देता है। तो काफ़ी मतलब कि दिक्कत होता है क्योंकि अब आगे नहीं बढ़ रहा है तो एक ही जगह खड़ा है, पैर भी दर्द कर रहा है, तो ये सारी चीज़ हो जाता था। और अगर धीरे धीरे चल रहा तो एक आशा होती थी कि ना हाँ हाँ चलो आगे चल रहे हैं, तो ये सारी चीज़ यहाँ पे हमको लग रहा था। और अब देखिए यहाँ पे मैं लेवल थ्री में आ रहा हूँ। जैसे कि लेवल वन मेरा वो संघर्ष हो गया कि पूरा रास्ता में आ, आना था वो ब्रिज। लेवल टू मेरा ऊपर पूरा घूमे और लेवल थ्री जो है मेरा नीचे ग्राउंड में घूमना है। अब यहाँ पे भी मेरा डेढ़ घंटा समय जाने वाला है। मैंने ऊपर में थोड़ी सी भी मैं चीटिंग नहीं किया, लेकिन लेवल टू पे आया ना थोड़ा सा मैं इसमें चीटिंग स्टार्ट कर दिया, मतलब एक दो एक दो जगह जो है ना मैं क्रॉस कर गया था, ठीक है। तो इसलिए थोड़ा सा और जल्दी हो गया, नहीं तो मुझे तो दो ढाई बज जाता, मुझे पता है, क्योंकि इतना घूमने वाले थे कि ढाई दो आराम से बज जाता। तो देख सकते हैं ऊपर वाला वो है हिस्सा और मैं नीचे में हूँ। तो चलिए आगे देख सकते हैं कितना भीड़ है, बहुत भीड़ है यहाँ पे। और मैं तो कहता हूँ कि अगर आप आएंगे, अगर इस भीड़ का अगर हिस्सा बनना चाहते हैं और आनंद लेना चाहते हैं भोले बाबा का अगर दर्शन करने का कि इस तरह का सारे श्रद्धालु के साथ, तो सोमवारी को आ जाइएगा पूजा करने के लिए, तो आपको आनंद आ जाएगा, मज़ा आ जाएगा कैसे पूजा होता है, ठीक है। और उसके बाद अन्य दिन अगर आप आएंगे तो इतना ज़्यादा भीड़ देखने को नहीं मिलेगा, आराम से पूजा कर सकते हैं। बशर्ते सोमवारी का ये तो आपको देखने को हर एक बार मिलेगा, चाहे कोई भी दिन हो, ठीक है, लेकिन सोमवार होना चाहिए। हाँ, मैं तो लेवल थ्री पे आ चुका हूँ। अब मेरा जो लेवल फोर स्टार्ट होगा, ये देखिए मेरा भाई है ना, ये एक भाई नहीं है, इसी तरह ये भाई बाहर से आए हुए हैं और इन्हीं की वजह से मैं एक दो बार जंप कर दिया, क्योंकि ये भी दो तीन बार जंप किया तो इन्हीं के साइड से मैं भी जंप कर गया, ठीक है। तो चलिए आगे मैं आपको पूरा ये दिखा रहा हूँ, ये देख सकते हैं मेरे साथ है ना एक टीम बन गया हम लोगों का। ये जो भाई ये सब हैं ये भी बिहार के ही है, तो ये भाई सब के साथ हम लोग काफ़ी। अब देखिए मेरा लेवल फोर आ गया, मैं उधर बहुत स्किप कर दिया वीडियो का कि बहुत लंबा वीडियो हो जाता है। अब मैं आ गया और मंदिर जाने के लिए, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं आ चुका हूँ। अब यहाँ से आगे हमको जाना है, तो यहाँ पे भी काफ़ी भीड़ है। अब मैं मंदिर के बहुत करीब आ चुका हूँ। अब यहाँ से थोड़ा मतलब कि ज़्यादा देर नहीं, लगभग बीस मिनट और यहाँ पे लगेगा जो कि हम मंदिर पहुँच जाएंगे। अभी जैसे कि बारह बज रहा है, तो यहाँ से लगभग बीस पच्चीस मिनट और लगने वाला है, ठीक है। यहाँ से देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, कि वहाँ से मैं निकल चुका पूजा करके और फाइनली बाहर आ चुका हूँ और बाहर का ये दर्शन कर सकते हैं। लगभग मेरा साढ़े बारह बज गया पूजा करके निकलने में, मतलब चार घंटा मुझे समय लगा है पूरा इस दर्शन करने के लिए। तो ये वीडियो कैसा रहा आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मैंने कोशिश किया कि आपको पूरा दिखाऊं। तो ये था मेरा आज मतलब सोमवारी का। मैं सोमवार को इस वीडियो को अपलोड नहीं कर पाया क्योंकि काफ़ी मैं थक गया था और मेरे क्लासेस भी था, इसलिए आज किया। इसलिए वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। थोड़े से मैं संघर्ष करके आप लोगों के लिए वीडियो को कवर किया हूँ। Thank you. Har Har Mahadev.